दोस्तों, आज मैं लेके आ गया हूं आपके लिए excel का एक और मैजिकल वीडियो जिसके थ्रू हम एक दिन के 1312 रुपीस अर्न कर सकते हैं। बिल्कुल सही सुना आपने, वो देखेंगे कैसे अर्न करते हैं। तो उसके लिए अपने कंप्यूटर स्क्रीन में चलते हैं। ये मेरे पास एक प्रोजेक्ट आया है, मेरी टीम ने, जैसे मैंने आपको बताया वो Fiverr में लॉगिन करते हैं, उनके थ्रू एक प्रोजेक्ट आता है। प्रोजेक्ट क्या है, कैसे मिलता है, वो हम बाद में देखेंगे, पहले देख लेते हैं क्या एक्चुअल में प्रोजेक्ट मिलते हैं। ठीक है, इसके लिए मैं ना Fiverr में चलता हूं। मैं यहां पे Fiverr में आ गया। अब सबसे ऊपर आप देख सकते हैं मैंने एक सिंपल लिखा है excel data cleaning. जैसे मैं सर्च कर रहा हूं ना, ऐसे बहुत वर्ल्ड में बहुत जने जिनको excel नहीं आता, वो क्या करते हैं, Fiverr में लॉगिन करते हैं और ये सर्च करते हैं excel data cleaning. जैसे ही सर्च करते हैं यहां पे कुछ कुछ, जैसे हम लोग, मेरे जैसे, आपके जैसे बहुत सारे लोग Fiverr में लॉगिन हो रखे होते हैं। वो एक अपना प्रोफाइल बनाते हैं कुछ इस तरीके का। जैसे यहां पे देखिए, यहां पे एक प्रोफाइल बना हुआ है, मैं इसको ओपन कर लेता हूं। ठीक है, एक मैंने ये ओपन कर लिया और मैं स्क्रॉल करता हूं, ये भी बोलता है I will fix edit any function formulas, मैं इनको भी ओपन कर लेता हूं। मैंने दो ओपन कर लिए। सबसे पहले इनका देख लेते हैं। ये बोलते हैं अगर आप मुझे आज excel का कोई भी काम दोगे, मैं एक दिन के आपके कितने रुपए चार्ज करूंगा। Contact me for one hour. अगर हम इसे कॉन्टैक्ट करते हैं तो प्रॉबेबली अगर मैं बाहर चलता हूं तो देखिए ये बोलता है मैं कोई भी फंक्शन एडिट कर दूंगा, कुछ भी कर दूंगा, मैं आपसे 438 रुपीस लूंगा, चाहे वो एक दिन लगे चाहे दो दिन लगे, मैं आपको फिक्स करके दे दूंगा एट द एंड, मतलब चार सौ अड़तीस रुपए आप मुझे दे देना। ठीक है जी, अब ऊपर चलते हैं। ऊपर ये वाले भी थे excel data cleaning, तो ठीक है इनका प्रोफाइल भी देख लेते हैं। ये बोलता है मैं डुप्लीकेट टेक्स्ट रोज, ये सब हम लोगों को ऑलरेडी बहुत सारी वीडियोस में सीखा है। स्क्रॉल करते हैं, बोलते हैं देखो मैं रिमूव डुप्लीकेट और file incorporate, CSV file, multiple, मैं कुछ भी कर दूंगा। क्या एक्चुअल में इनको प्रोजेक्ट मिलते हैं तो वो देख लेते हैं। उसके लिए मैं यहां पे आया हूं। अब यहां पे देखो इसके पास ऑलरेडी एक ऑर्डर है। अगर आप यहां पे देखोगे, मैं थोड़ा एक्सप्लेन कर दूं, ये देखिए इनको कहते हैं ऑर्डर। ऑर्डर का मतलब बाहर के जो क्लाइंट्स हैं वो हमें रीच आउट करते हैं कि भैया आप मेरे लिए excel ठीक करके दो। ऑर्डर्स आप यहां पे देख पा रहे हो, मैं स्क्रॉल करता हूं, इनके पास ऑलरेडी एक ऑर्डर है, ग्रीन में दिख रहा है आपको। स्क्रॉल नीचे करते हैं और इनके पास, इनके पास अभी तो कोई ऑर्डर नहीं है, बट ये देखिए ये ऑनलाइन दिख रहे हैं मुझे, ठीक है। और यहां पे देखो लव भी है, मतलब क्लाइंट ने इनको फीडबैक भी दिया। तो ऐसे ही मेरी टीम ने रीच आउट किया और मुझे एक प्रोजेक्ट मिला कुछ इस तरीके से। excel के थ्रू लर्न कर लेते हैं, नई नई चीजें भी लर्न कर पाएंगे और हमारे पास पैसे भी आएंगे। ठीक है, यहां पे क्लाइंट की जो रिक्वायरमेंट है वो बोलते हैं मेरे पास एम्प्लॉय आईडीज हैं, बट ये एम्प्लॉय आईडीज डुप्लीकेट है। ठीक है जी, उनको पहले तो यूनिक करके ला रहा है, उनकी एक रिक्वायरमेंट, ठीक है मैं मान गया, एक रिक्वायरमेंट फुलफिल। सेकंड रिक्वायरमेंट बोलता है अब एम्प्लॉय आईडी जब यूनिक हो जाती है, उनका जो ट्रेनिंग प्रोग्राम है वो ना अलग-अलग भी हो सकता है। जैसे अगर मैं एक एम्प्लॉय आईडी को फिल्टर लगाऊं, मैंने लगाया जीरो फाइव को, डबल जीरो फाइव को। और यहाँ पे आप देखो एम्प्लॉय आईडी सेम है बट इसका ट्रेनिंग प्रोग्राम अलग अलग है। तो उसने कहा अगर ट्रेनिंग प्रोग्राम अलग अलग है, मुझे ये ट्रेनिंग प्रोग्राम अलग अलग कॉलम्स में चाहिए। पहले तो सारे की वैल्यू आ जाए, एक यूनिक आईडी आ जाए, उनकी सारी वैल्यू आ जाए, वो वैल्यू अलग अलग कॉलम्स में हो। जब अलग अलग कॉलम्स में सेग्रीगेट हो जाए तो अब जहाँ पे भी पावर बीआई लिखा हो वो वाले सारे के सारे कंडीशन फॉर्मेटिंग से रेड कलर में हो जाए। थोड़ा सा ट्रिकी है बट ट्रस्ट मी, मैंने ये सिंपल 10 मिनट में किया और मेरे पास 438 रुपीस आ भी चुके हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ ये कैसे करेंगे। सबसे पहले हमने बोला, मतलब क्लाइंट की जो रिक्वायरमेंट थी उसने कहा एम्प्लॉय आईडी यूनिक, यूनिक तो बोला तो हमारे पास एक फंक्शन है यूनिक, वही हम लगाएँगे। चलिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एम्प्लॉय आईडी और यहाँ पे लगाता हूँ equals to U N I Q U E और एरे, एरे में मैं पूरे पूरा कॉलम ले लेता हूँ, एंटर करता हूँ, क्योंकि हो सकता है कभी ये बड़े कभी कम हो, तो पूरे का पूरा कॉलम ले लिया। ठीक है जी, ओके, एम्प्लॉय आईडी ऑलरेडी आ चुका है। मैं एक काम करता हूँ फिर यहाँ से ही दे देता हूँ U N I Q unique दे दिया और इसमें जाके मैंने पूरे का पूरा कॉलम सेलेक्ट कर लिया, एंटर किया, एम्प्लॉय आईडी सबसे ऊपर आ गई और सारे के सारे यूनिक आ गए। अब उसने बोला है ट्रेनिंग प्रोग्राम जो है ना उनकी वैल्यूज आनी चाहिए। आप में से बहुत जने बोल रहे होंगे अरे वी लुकअप लगा लो, वी लुकअप में सिंपल पहली वैल्यू आएगी, हमें इसकी सारी वैल्यू नहीं चाहिए मिलेगी। अब हमें उसकी सारी वैल्यू चाहिए तो हम क्या लगाएँगे, इधर लगाएँगे इक्वल्स टू, ध्यान से देखना फंक्शन कॉनकैट, कॉनकैट लगाया, मैं कॉनकैट के अंदर वो सारे फंक्शंस को, वो सारे डेटा को जो ट्रेनिंग प्रोग्राम है वो पॉपुलेट करा दूँगा। कॉनकैट बोलता है अब इसके अंदर हम एक इफ कंडीशन देंगे। मैंने लगाया इफ ये वाली वैल्यू, अब क्योंकि ये यूनिक हो चुकी है, मैंने बोला अगर ये वाली वैल्यू इज इक्वल्स टू ये वाली वैल्यू मिलती है इस कॉलम के अंदर, चाहे एक बारी हो पाँच बारी हो, तो क्या रिजल्ट लाओ, उसका कॉलम बी दे दो। पाँच बारी हो तो पाँच के जो भी रिजल्ट है वो सारे मुझे कॉलम बी में पुट कर दो, नहीं मिले तो उन्हें ब्लैंक कर दो। मैंने ब्लैंक किया, एंटर किया, एंटर, और ये देखिए मेरे पास वैल्यूज तो आ चुकी है। मैं थोड़ा सा एक्सपैंड करता हूं, अगर मैं ट्रिपल जीरो को फिल्टर लगाता हूं तो मेरे पास है, देखते हैं, एक है कोड ऑफ कंडक्ट, फिर से है कोड ऑफ कंडक्ट, फिर वो माइक्रोसॉफ्ट ट्रेनिंग प्रोग्राम भी है और पावर बीआई भी है। पावर बीआई हो तो रेड कलर में हो जाना चाहिए। अब अगर देख लेते हैं ये सही पिक कर रहा है, मैं जाता हूं डबल वन ट्रिपल जीरो, बिल्कुल सही। ये देखिए code of conduct, code of conduct, Microsoft Office, Power BI, code of conduct, code of conduct, Microsoft Office, Power BI. अब एक तो ये फुलफिल हो गया, अब मैं इसे नीचे तक ड्रैग कर देता हूं।
मैंने नीचे तक ड्रैग कर दिया, देखते हैं सारी की सारी वैल्यूज आती है कि नहीं आती। अगर आती है तो इनको हमें अलग-अलग कॉलम्स में सेग्रीगेट करना है। अमेजिंग, मेरे पास सारी वैल्यू आ गई, बट ये सारी वैल्यू ना एक के साथ एक चिपकी हुई है। मुझे सेग्रीगेट करना है कि मुझे आइडेंटिफाई करना है बीच में कोई गैप हो या हाइफन से कॉमा से कुछ भी डाल सकते हैं। तो मैं F2 प्रेस करता हूं, यहां जहां बीबी था ना, क्योंकि हमारा कॉलम की वैल्यू निकली थी बीबी से, वहां मैं पुट करता हूं एंड कोट्स के अंदर एक हाइफन दे देता हूं और कोट्स बंद कर देता हूं और एंटर। ओके, मेरे देखिए सारे कोड ऑफ कंडक्ट एक यहां पे है, उसके बाद एक कॉमा आ गया, फिर से कोड ऑफ कंडक्ट, उसके बाद एक कॉमा, ठीक है। अब इसे हम नीचे तक ड्रैग कर देते हैं। मैंने इसे नीचे तक ड्रैग कर दिया, फॉर्मूला रिफ्रेश होने में कुछ सेकंड लगाएगा और हमारे पास इंफॉर्मेशन आ चुकी है। अब मुझे क्या करना है, जब इनकी वैल्यू आ गई है मुझे इनको अलग-अलग कॉलम्स में सेग्रीगेट करना है। तो मैं यहाँ F2 दबाता हूं। अलग-अलग कॉलम्स में सेग्रीगेट करने के लिए हमारे पास एक फंक्शन आता है जिसे हम कहते हैं T E X T S P L I T, text split. सबसे लास्ट में आता हूं मैं, एक कॉमा डालता हूं। ये बोलता है कॉलम डीलिमिटर। कॉलम डीलिमिटर का मतलब किससे सेग्रीगेट करना है। मैंने कहा जी कॉमा से, मैंने डाला था ना कॉमा, तो मैं कोट्स के अंदर कॉमा डाल देता हूं, ब्रैकेट क्लोज करता हूं, एंटर करता हूं और ये देखिए मेरे अलग-अलग कॉलम्स में आ गए। इसे हम नीचे तक ड्रैग करते हैं। ओके, ये देखिए अलग-अलग कॉलम्स में आ गए हैं, सारे के सारे कॉलम्स में इंफॉर्मेशन आ चुकी है। मैं इन्हें थोड़ा सा एक्सपैंड कर देता हूं। ओके, अब लास्ट जो रिक्वायरमेंट थी उनकी वो ये थी कि अगर इनमें कहीं भी पावर बीआई आए उसे रेड कलर में हाईलाइट कर दो। मतलब ये वाला जो एम्प्लॉय आईडी है उसने पावर बीआई कोर्स के लिए ऑप्ट किया है, इसने यहां पे पावर बीआई कोर्स के लिए ऑप्ट किया है, इसने यहां पे किया है। तो इसको फाइनली हम क्या कंडीशन लगाएंगे, मैंने सिलेक्ट किया, मैं कंडीशन फॉर्मेटिंग में आया, मैं यहां पे न्यू रूल्स में आया, यहां पे हम यूज करेंगे use formula to determine which cell to format. इसमें हम पुट करेंगे इक्वल्स टू इफ फंक्शन, मैं ब्रैकेट ओपन करता हूं। मैंने कहा अगर ये जो सेल है इस सेल में कहीं भी पावर बीआई हो, अब क्या है मैंने पूरे का पूरे वैल्यू सिलेक्ट करी है तो ये पूरे के पूरे वैल्यू में चेक करता रहेगा। तो मुझे क्या करना है, पहले तो यहां से डॉलर साइन हटाने हैं, ठीक है। यहां से मैं एक डॉलर साइन हटाता हूं, यहां से भी डॉलर साइन हटाता हूं। मैंने बोला इफ ई टू जो हमारी वैल्यू है पहला सेल है इज इक्वल्स टू क्या है पावर बीआई। मैंने यहां लिखा P O W E R B I, power B I. अगर ये पावर बीआई है तो मुझे ट्रू वैल्यू दे दो। ट्रू वैल्यू में आप कोई भी कलर डाल सकते हो, फॉल्स वैल्यू में आप अभी कलर नहीं डाल सकते, वो भी हम आगे डालेंगे बट इस वीडियो में नहीं, आगे वाली और आने वाली वीडियोस है उस पर हम जरूर सीख लेंगे। यहां पे मैंने डाला अगर पावर बीआई मतलब अगर ई टू मतलब एक एक सेल में चेक करो कहीं भी पावर बीआई लिखा है उसको कलर कर दो। मैंने कहा अगर पावर बीआई लिखा है तो T R U E true value, नहीं तो F A L S E false value. Bracket close करते हैं। अब ट्रू वैल्यू का हमें एक कलर असाइन करना है तो मैं यहां पे फॉर्मेट में गया, इसको मैंने फिल कर दिया, फिल में मैंने रेड कलर कर दिया, ओके किया, सब ओके है। मैंने सिंपल इसे क्लोज किया। ये एक एक सेल ऊपर नीचे दिखा रहे हैं, क्यों? क्योंकि हमने सेल को सिलेक्ट किया था पहले को, ये वाले को, और जब हमने फंक्शन लगाया हमने इससे लगाया। कोई बात नहीं, हम इसे सिलेक्ट रहने देते। देखिए मिस्टेक्स होती है तभी हम ज्यादा लर्न कर पाते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, कंडीशन फॉर्मेटिंग में चलता हूँ, मैनेज रूल्स में चलता हूँ, इसमें डबल क्लिक करता हूँ और ये देखिए यहाँ पे ई टू लिखा है ना, ई टू नहीं होगा, ई वन होगा। मैं इसको हटाता हूं, वन क्लिक करता हूं और मैं अब ओके करता हूं, यहां पे ओके करता हूं एंड अमेजिंग, हमारे लग चुका है। ये देखिए फ्रेंड्स, अगर हम इस एम्प्लॉय को देखेंगे, ये पावर बीआई में ऑप्ट कर रखा है। स्क्रॉल करते हैं, क्या ये सही लगा हुआ है? स्क्रॉल करते हैं, करते करते, और ये देखिए इन लोगों ने भी पावर बीआई ऑप्ट किया हुआ है। तो हमारी क्लाइंट की रिक्वायरमेंट पूरी हो गई है, जो भी वो चाहते थे। पहले तो उनकी एम्प्लॉय आईडी को यूनिक करो, जो हमने कर दिया। वैल्यूज को अलग-अलग कॉलम्स में सेग्रीगेट करो, सारी की सारी वैल्यूज को, और अगर पावर बीआई आता है उसको रेड हाईलाइट कर दो, जो कि हमने क्लाइंट की रिक्वायरमेंट पूरी कर दी है। इसके बाद हमारे पास अमाउंट भी आ चुका है। ऐसे ही फ्रेंड्स आप लोग भी अनलिमिटेड अर्न कर सकते हो अपने रेगुलर जॉब को साइड में रख के, वो तो चलता ही रहेगा। उसके साथ साथ जब भी आपके पास 15-20 मिनट एक घंटा हो, आप excel में बैठो, Fiverr में बैठो, लॉग इन करो, प्रोजेक्ट लो, काम करो, पैसे लो, खत्म। तो आशा करता हूं दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आ गई होगी। पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। और हां, हमारे पास एक और ऑर्डर आया है पावर बीआई का। अगर आपको पावर बीआई के भी प्रोजेक्ट देखने की Fiverr में मिलते हैं कि नहीं मिलते हैं, मैं उसकी भी वीडियो ले आऊंगा, मगर नीचे आपको पावर बीआई करके कमेंट करना है। जैसे आप कमेंट करोगे मैं पढ़ूंगा और मैं उसके भी वीडियो ले आऊंगा। तो आशा करता हूं आप लोगों को वीडियो पसंद आ गई होगी। पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, अपने कमेंट्स देना मत भूलना, और इस वीडियो को जो भी excel से पैसे अर्न करना चाहता है उनके साथ शेयर जरूर करना।